हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel Ease My Investment में। यस बैंक के बाद एक और बैंक पर आरबीआई ने moratorium लगा दिया है। फ्रेंड्स, lakshmi vilas bank पर आरबीआई ने moratorium लगा दिया है और यहाँ पर जो है किसी भी कस्टमर को पच्चीस हज़ार से ज़्यादा का पेमेंट नहीं किया जाएगा और एक महीने के लिए ये moratorium लगा है। इस वीडियो में हम आपको डिटेल में बताने वाले हैं कि जो moratorium आरबीआई ने lakshmi vilas bank पर लगाया है, इसके क्या मायने हैं और शेयर होल्डर्स और कस्टमर्स को अब क्या करना चाहिए। फ्रेंड्स, रिजर्व बैंक ने जो है lakshmi vilas bank के बोर्ड को सस्पेंड कर दिया है अगले तीस दिनों के लिए। lakshmi vilas bank ऑलरेडी जो है पीसीए के अंडर में था और इसकी फाइनेंशियल पोजीशंस बहुत ज़्यादा ख़राब थी। रिसेंट में भी काफ़ी न्यूज़ आ रही थी बैंक के टेक ओवर और मर्जर को लेकर। यहाँ पर जो है सडनली सरप्राइजिंगली लेट इवनिंग में जो है नोटिफिकेशन आया है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का, जहाँ पर जो है रिजर्व बैंक ने बैंक पर moratorium लगा दिया है और बैंक अब किसी भी क्रेडिटर, किसी भी कस्टमर्स को जिनका सेविंग अकाउंट, डिपॉजिट अकाउंट है, अगले एक महीने तक पच्चीस हज़ार से ऊपर का पेमेंट नहीं कर सकते हैं। सोलह दिसंबर दो हज़ार बीस तक ये moratorium लगे, लगा रहेगा और फर्दर इसको रिव्यू किया जाएगा उसके बाद में कि moratorium एक्सटेंड होना है या नहीं होना है। फ्रेंड्स, यहाँ पर आरबीआई ने ये बात क्लियर कर दी है कि जो डिपॉजिटर्स हैं उनके इंटरेस्ट को पूरी तरह से प्रोटेक्ट किया जाएगा। आरबीआई जो है बैंक की कंडीशन को बहुत क्लोजली मॉनिटर कर रहा है और हर नेसेसरी स्टेप उठाएगा कि ताकि बैंक रिवाइव हो सके और कस्टमर का इंटरेस्ट पूरी तरह से प्रोटेक्ट हो सके। आगे इस वीडियो में हम बात करेंगे अब कस्टमर्स और शेयर होल्डर्स को आगे क्या करना चाहिए। फ्रेंड्स, ये जो आज स्टेप सेंट्रल गवर्नमेंट आरबीआई ने उठाया है, ये उसके बाद में ये, ये स्टेप उनकी तरफ से आया है जब पिछले नवंबर में ये न्यूज़ आई थी कि जो है क्लिक्स कैपिटल के साथ इसका मर्जर हो सकता है और वहाँ पर जो है इस डील से क्लिक्स कैपिटल ने अब वॉक अवे कर लिया है, क्योंकि इन दोनों के बीच में एक फार्मल जो है एग्रीमेंट साइन हुआ था कि क्लिक्स कैपिटल जो है ड्यू डिलिजेंस करेगी और उसके बाद में मर्जर का अनाउंसमेंट हो सकता है। पर क्लिक्स कैपिटल जब वॉक अवे कर गई तो lakshmi vilas bank पर जो है आरबीआई ने moratorium इंपोज कर दिया है। इसकी लास्ट एजीएम में भी शेयर होल्डर ने जो है इसके टॉप मैनेजमेंट को हटाने के लिए वोटिंग की थी।
एक नॉन बाइंडिंग जो है लेटर ऑफ इंटेंट साइंड हुआ था lakshmi vilas bank और क्लिक्स कैपिटल में जून में, और 7 नवंबर 2007 को lakshmi vilas bank ने बोला था कि जो है clix group जो है माइनर ड्यू डिलीजेंस उन्होंने बोला है वो करेंगे, जो एक दो हफ्ते में कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद में म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ ये मर्जर अनाउंस हो सकता है। पर अब क्लिक्स कैपिटल के साथ जो प्रपोज मर्जर था वो ऑलमोस्ट डिनाई हो चुका है, जिसके बाद आरबीआई ने moratorium इंपोज कर दिया है। अब सबसे पहली बात आती है कस्टमर्स के लिए क्या करना चाहिए। फ्रेंड्स, हमने यस बैंक के केस में भी देखा है कि कस्टमर का इंटरेस्ट पूरी तरह से प्रोटेक्ट किया गया था। दो शॉर्ट टर्म के लिए आपको प्रॉब्लम हो सकती है, अगर आप lakshmi vilas bank के कस्टमर हैं, आपका फंड वहाँ पड़ा हुआ है तो अगले एक महीने तक आप पच्चीस हज़ार से ज़्यादा नहीं निकाल पाएंगे। पर स्लोली एंड स्टडी अगले दो से तीन वीक में इसका कहीं ना कहीं मर्जर अनाउंस होगा, आरबीआई नेसेसरी स्टेप लेगा बैंक के रिवाइवल के लिए, और आप जो है over the period of time अपना पैसा निकाल लेंगे। तो कस्टमर्स को यहाँ पैनिक होने के, डरने घबराने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। कस्टमर्स पैनिक ना होएं, बस थोड़ा वेट करें। अब बात आती है शेयर होल्डर्स की। हमने अपनी लास्ट वीडियो में आपको क्लियर कट बोला था कि lakshmi vilas bank से दूर रहिए। ग्रॉस एनपीए छब्बीस परसेंट, फ्रेंड्स छब्बीस परसेंट ग्रॉस एनपीए होना किसी भी एनबीएफसी या बैंक के लिए क्राइम से कम नहीं है। नेट एनपीए दस परसेंट। यहाँ अगर ये बैंक किसी एनबीएफसी या बैंक के साथ मर्ज होता है तो वहाँ शेयर होल्डर्स को कुछ भी मिलने वाला नहीं है, क्योंकि जो वैल्यूएशंस आएगी वो करंट सीएमपी से बहुत नीचे के लेवल की आ सकती है। दूसरी बात ये फ्रेंड्स कि ये शेयर यस बैंक की तरह फ्यूचर में नहीं है, तो यहाँ पर आपको circuit to circuit downward, circuit to circuit rally देखने को मिल सकती है और हो सकता है किसी को भी बेचने का मौका ना मिले। यस बैंक फ्यूचर में था, वहाँ सर्किट कैपिंग नहीं होती है, होती है जो सर्किट कैपिंग वो सिर्फ दस मिनट के लिए होती है, उसके बाद सर्किट खुल जाता है। तो एक ही दिन में हमने देखा था कि बहुत ऊपर के लेवल से छः रुपये का लोअर लेवल बना के जब कोई पॉजिटिव न्यूज आई तो स्टॉक ऊपर आया था, पर lakshmi vilas bank में उसके चांसेस कम है। यहाँ सर्किट टू सर्किट मूवमेंट देखने को आपको मिलेगा और करंट सीएमपी से ये स्टॉक अच्छा खासा करेक्शन आपको दे सकता है। यहाँ पर बॉटम फिशिंग करने की कोशिश ना करें कि बीस परसेंट का सर्किट लगे तो एक्यूमुलेट कर लें कि ये तो किसी और बैंक में मर्ज हो जाएगा और हमें अच्छा प्रॉफिट होगा। यहाँ बैंक के फाइनेंशियल्स बहुत ख़राब हैं, बैलेंस शीट की क्वालिटी बहुत ख़राब है। जिस भी बैंक के एनबीएफसी में मर्ज होगा वहाँ शेयर होल्डर्स के फेवर में कुछ भी आने वाला नहीं है। ये मर्जर एक्विजिशन जो भी इसका होता है रिवाइवल प्लान, वो सिर्फ और सिर्फ कस्टमर्स को ध्यान में रख के है। तो यहाँ ट्रैप होने की गलती ना करें। एग्जिस्टिंग अगर आपने लिया हुआ है और आप निकल पाए तो यहाँ से बेच के निकलें। अगर ये स्टॉक करेक्ट होके किसी ऐसे लेवल पर आया कि हमें लगा कि यहाँ खरीदने का है तो हम आपको वीडियो बना के ज़रूर बताएंगे, पर फिलहाल करंट सीएमपी के आसपास यहाँ बॉटम फिशिंग करने की गलती बिल्कुल भी मत कीजिए। और मैं फिर से आपको बता रहा हूं, अगर आप कस्टमर हैं इस बैंक के तो आपको डरने घबराने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर इसका रिवाइवल प्लान बहुत जल्दी ही आरबीआई अनाउंस करेगा, जिसकी पूरी उम्मीद की जा रही है। फ्रेंड्स, फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी इस शेयर को लेकर हो, feel free to ask me in the comment section. Video पसंद आई है लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.